अब कोचिंग संस्थान वाले ही आपको गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड ढूंढने को बोल रहे हैं। दरअसल फरवरी का महीना आने वाला है और फरवरी का महीना प्यार का महीना होता है। वैलेंटाइन डे के मौके पर कपल्स एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं, अपने प्यार का इजहार करते हैं। इसी कड़ी में एक संस्थान ने स्पेशल नोटिस जारी किया है कि 14 फरवरी के लिए आप अपना डेट खोज लें। मतलब 14 फरवरी के लिए आप गर्लफ्रेंड ढूंढ लीजिए और लड़कियां अपने लिए बॉयफ्रेंड ढूंढ लें। वह नोटिस इंटरनेट पर काफ़ी तेज़ी से वायरल भी हो रहा है। अक्सर होता यह है कि कोई भी कोचिंग संस्थान या फिर कोई भी स्कूल ऐसी चीज़ों का बढ़ावा नहीं देता है, लेकिन यह जो स्पेशल नोटिस है वह बड़े ही तेज़ी से सोशल मीडिया साइट पर वायरल हो रहा है। अब आखिर क्या है यह पूरा मामला, आपको विस्तार से आगे के वीडियो में बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। नया साल जनवरी के साथ शुरू हो गया है और अब फरवरी का महीना भी कुछ दिनों में शुरू होने वाला है। और जैसा ही हम सभी जानते हैं कि फरवरी प्यार करने वालों का महीना होता है। इस महीने में सबसे खास दिन वैलेंटाइन वीक का होता है, जिसमें कपल्स एक दूसरे को खूबसूरत गिफ्ट देते हैं और अपने प्यार का इजहार अनोखे तरीके से भी करते हैं। और अब कुछ ही दिनों में फरवरी का महीना आने वाला है। कुछ लोगों के मन में वैलेंटाइन मनाने का ख्याल जनवरी से ही आ जाता है। यह वह लोग मनाते हैं जो अपनी प्रेमी और प्रेमिका के लिए कुछ अलग करना चाहते हैं, उन्हें स्पेशल फील करवाना चाहते हैं। लेकिन अब एक कोचिंग संस्थान में बच्चों को अपना डेट खोजने को बोला जा रहा है, जिसके लिए एक नोटिस भी भेजा गया है। दरअसल होता यह है कि स्कूल या कोचिंग इंस्टीट्यूट अपने स्टूडेंट को इन मामलों में बढ़ावा नहीं देते हैं, बल्कि उन्हें पढ़ाई की तरफ ज़्यादा ध्यान देने को बोलते हैं। लेकिन इस संस्थान में छात्रों के लिए वैलेंटाइन के पहले अपना डेट खोजने के लिए बोला जा रहा है, जो कि देखते-देखते खूब इंटरनेट पर वायरल हो रहा है। आकाश इंस्टीट्यूट से एक इम्पॉर्टेंट नोटिस सोशल मीडिया पर खूब धमाल मचा रहा है। वो नोटिस वैलेंटाइन डे पार्टी के बारे में है, जो इस साल से कोचिंग संस्थान द्वारा आयोजित की जाएगी। अब कोचिंग संस्थान भी वैलेंटाइन डे को लेकर पार्टी देगी। दरअसल एक इम्पॉर्टेंट नोटिस भी वायरल हो रहा है, उसमें लिखा है कि हमारे मेधावी उम्मीदवारों के व्यक्तित्व विकास को ध्यान में रखते हुए सभी छात्रों को 14 फरवरी से पहले अपने लिए एक डेट खोजने की आवश्यकता है। नोटिस में आगे बताया गया है कि इससे छात्रों का आत्मविश्वास बढ़ेगा और जीवन में वो लोग सफल होंगे। इतना ही नहीं, उस नोटिस में यह भी लिखा गया है कि लड़के और लड़कियों को एक दूसरे की मदद करना है। यह इम्पॉर्टेंट नोटिस खूब वायरल हो रहा है और वायरल होते ही लोगों को हैरानी में डाल दिया है। लोग हैरान और चकित हैं कि कैसे किसी संस्थान में ऐसा नोटिस जारी किया जा सकता है। वहीं उस संस्थान के पुराने छात्रों का कहना है कि काश कि हमारे टाइम पर भी ऐसा हुआ होता, लेकिन हमारे टाइम पर तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन उस नोटिस में सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि उस नोटिस में कोई डेट नहीं था और ना ही किसी का कोई सिग्नेचर था। जानकारी के अनुसार आकाश संस्थान के शाखा का कहना है कि उनसे इस तरह के नोटिस के बारे में कुछ पता नहीं है और ना ही वो नोटिस उनके कोचिंग संस्थान का है। बच्चों से भी पूछा गया तो बच्चों का भी कहना है कि ऐसा कोई भी नोटिस हमारे संस्थान की तरफ से नहीं भेजा गया है, यह प्रैंक किया जा रहा है और नहीं तो इसे वायरल होने के मकसद से बनाया गया है, जो कि खूब सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहा है। लोग इस पर जमकर कमेंट कर रहे हैं कि अगर सच में ऐसा होता तो कितना अच्छा रहता। बाकी अब इस मामले को लेकर आपकी क्या राय है, आप क्या कुछ कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में बताएं। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन। वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें और अगर यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।